एक्सरसाइज करना सेहत के लिए बहुत ही जरूरी है लेकिन कुछ लोगों को बॉडी बनाने की इतनी जल्दी होती है कि वह बिना कुछ खाए पिये ही जिम जाकर वकाउट करना शुरू कर देते हैं इसे शरीर में कमजोरी आने लगती है और बॉडी भी नहीं बनती हेल्थ एक्सपर्ट की माने तो खाली पेट जिम जाने से नुकसान हो सकता है लेकिन पेट भरकर खाने के बाद एक्सरसाइज भी नहीं किया जाता तो चलिए हम कुछ ऐसे खाने की चीजों के बारे में बताते हैं जिसे आप वकाउट से पहले खा सकते हैं वकाउट करने से पहले हेवी नाश्ता ना करें इससे आपको परिशानी हो सकती है वकाउट से पहले आप प्लेन मुंग दाल का डोसा खा सकते हैं या हलका होता है जिससे खाने के बाद आसानी से वकाउट किया जा सकता है लेकिन इसे भी जरूरत के हिसाब से ही खाएं पेट भरकर किसी भी चीज का सेवन ना करें। कॉनफ्लेक्स जी हाँ, कॉनफ्लेक्स खाने में टेस्टी होने के साथ साथ कई पोशक तत्व से भी भरपूर होता है। आप इसे दूद के साथ और फलो के साथ भी खा सकते हैं। इससे पेट जादा नहीं भरता और आसानी से वाक आउट भी किया जा सकता है। सुबा के समय अगर जिम जा रहे हैं तो आप दूद के साथ ओट्स खा सकते हैं। इससे पूरे दिन बॉडी में एनरजी बनी रहती है। इससे वाक आउट करते समय भूख भी नहीं लगती। सुबा सुबा कुछ खाने का मन ना करें तो एक ग्लास दूद या लसी में से किसी एक चीज का सेवन कर लें। या भी शरीर में अनरजी को बनाए रखता है। कार्बो हाइडरेट की मातरा से भरपूर और कम प्रोटीन वाला सैंडवीच भी अच्छा आप्शन है। पनीर में या दोनों चीजें सही मातरा में होते हैं या कम समय में बन भी जाते हैं और खाने में भी टेस्टी होते हैं। तो वाक आउट करने से पहले आप पनीर आप रखना ना भूले और वाक आउट करते समय बीच बीच में इसे पीते रहे ताकि शरीर हाइडरिट रहे। उमीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारी के लिए जुड़े रहे बोल्ड स्काई के साथ और हमें लाइक और सब्सक्राइब करन नहीं भूलिए।